Hi guys, welcome back to web development series इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं CSS के first lecture या introductory lecture के बारे में यानि आज से हम शुरू कर रहे हैं हमारी CSS की series जिसमें हम बात करेंगे CSS के basic introduction के बारे में CSS कितनी तरहां से आप अपने web page पे लगा सकते हैं CSS क्या कुछ कर सकती है और CSS में आप comments कैसे मनाते हैं ये पहला basic video है इसको देखकर आपका base set होगा आप समझ पाएंगे CSS क्यों इतनी important है और कैसे CSS एक web page को बिलकुल wow web page मना देती है चले शुरू करते हैं हमारा first lecture शुरूआत हमेशा की तरह lecture के agenda के साथ में आज करूँगा आज क्या-क्या बाते हैं हमारे बीच में होगी तो पहला point आज हम discuss करेंगे CSS अपने आप में क्या है CSS के क्या-क्या versions available है market में CSS कितनी तरह से आप अपने web page पे apply कर सकते हैं और अगर आपको CSS में कोई चीज comment out करनी हो friends तो ये आप कैसे करते हैं शुरुआत सबसे पहले point से करते हैं introduction to CSS यानि CSS अपने आप में क्या है तो friends जहां तक CSS के full form की बात है कई बार मैंने HTML पढ़ाते वगद आप से इसके बार में बात करी है CSS का full form होता है friends cascading style sheet और ये अपने आप में एक designing language है जब मैं कहता हूँ designing language है तो मैंना मतलब ये एक ऐसी language है जो आप HTML के साथ use करते हैं अपने webpage को सुन्दर बनाने के लिए अपने webpage को present table बनाने के लिए ये जो आप नीचे देख रहे हैं न CSS के मदद से आप webpage का look and feel set करते हैं बस ये ही CSS का main काम होता है HTML से आप table लाएंगे लेकिन वो table कितनी सुन्दर दिखेगी ये decide आप CSS से करेंगे HTML से आप images लाएंगे लेकिन उन images को आप क्या size देंगे क्या location देंगे ये आप decide कर सकते हैं बिद्धी help of CSS तो अगर मैं summarize करूँ कि friends CSS अपने आप में क्या-क्या कर सकती है तो हमारी अगली slide इस चीज़ का demonstration है CSS की मदद से आप text का color set कर सकते हैं CSS की मदद से आप fonts की styling कर सकते हैं background वगेरा code कर सकते हैं and most important difference आप CSS की मदद से अपनी website को बना सकते हैं responsive responsive के बरह में मैं आपसे 5 मिट बार-बार करता हूँ पहले मैं आपको CSS की power दिखाता हूँ CSS web page पे होती है तो क्या होता है और नहीं होती है तो क्या होता है और ये power समझने के लिए let us visit Amazon इस समय आप Amazon पे CSS को action में देख रहे होंगे इस समय CSS full strength के साथ Amazon पे action ले रही है but मैंने अपने Google Chrome में friends एक extension डाल रखा है इस extension की मदद से हम लोग CSS को disable कर सकते हैं कैसे कर सकते हैं तो आप notice करिए मैंने extensions tab पे click करा मेरे सामने एक disable HTML का extension है इसको मैंने open करा और friends आप देख पा रहे होंगे या मेरे पास CSS को on off करने का option मैं जैसे ही या off पे click करूँगा CSS off हो जाएगी और अगर मैंने पेज को refresh करा तो notice करिएगा दो मिनिट बाद आपको without CSS ये page देखेगा ये page है friends अब इसमें से CSS हटा दी जाती है आप देख पा रहे हैं ये pure HTML का page है जिसमें आपको text दिख रहा होगा images दिख रही होंगी font अगेरा थोड़ा color अगेरा दिख रहा होगा जो anchor के कारण आ रहा है लेकिन जो designing ये पूरी गायब है पूरा background effect गायब है पूरी locations हट गई है element कहीं भी आ रहा है at random बट अब आप notice करिए अगर मैं वापस CSS को enable कर देता हूँ कैसे करते हैं CSS enable इसी extension पे वापस चलते हैं और CSS को on कर देते हैं on करने के बाद अगर अब मैं इस website को refresh करूँ तो आप देखिएगा CSS action में आने के बाद आपका webpage कितना सुन्दर कितना presentable हो जाएगा this is the power of CSS तो बिना CSS के आपके HTML page में आपके website में कोई प्रेजेंटेशन ही नहीं रहती वो इतना अगली दिखता है कि end user कभी उसको visit करना नहीं चाहेगा CSS makes your website look beautiful CSS makes your website look friendly and attractive this is the main theme the main power of CSS I hope आप समझ गए होंगे what is the meaning of the word styling cascading का मतलब भी मैं आपको बताऊंगा अभी आप styling का मतलब समझे कि website को ज़्यादा attractive करना उसको ज़्यादा presentable बनाना that is the job of CSS अब एक word आया theory के अंदर अगर आपने notice करा हो और वो यह कह रहा है कि CSS हमारी website को responsive करती है friends responsive websites का मतलब होता है ऐसी websites बनाना जिसके web pages according to device अपना look and feel या अपना layout चेंज कर ले according to device अपना layout या look and feel चेंज कर ले आप मांते हैं आजकल कई तरह के devices से लोग websites access करते है laptop से करेंगे, tablet से करेंगे mobile से करेंगे, desktop से करेंगे और इन सब में एक जो बाट different है जो सबसे common बाट जो different है friends वो यह है कि इन सब की जो screen size है वो इक दूसरे से अलग होती है तो मेरी website जब laptop पे खुले तो मुझे उसको अलग layout देना है tablet पे खुले तो अलग layout देना है mobile पे खुले तो अलग layout देना है पहले क्या होता था? लोग multiple websites बनाया करते थे mobile के लिए अलग website बनती थी desktop के लिए अलग website बनती थी आज की date में CSS इतनी smart हो गई है कि आप CSS की मदद से decide कर सकते हैं कि अगर आपकी website laptop या desktop पे खुले तो notice करें वो किस तरह से दिखनी चाहिए आप देख रहे हैं आप multiple columns आ रहे हैं जब वो tablet पे आ रही है यह multiple columns shrink होकर three columns में convert हो गए है और notice करें जब यही website mobile पे खुल रही है तो इस single column layout के अंदर convert हो गया है 99% website जो आज आपको market में नज़र आएंगी friends बो नज़र आएंगे responsive जो according to device अपना look and feel अपना layout change कर लेंगी और यह करने के लिए हम लोग use कर सकते हैं CSS को बात करते हैं चलिए अब CSS के versions के बारे में 1996 में CSS का पहला version आया था जिसके अंदर हम set कर पाते थे अपने webpage के fonts वगेरा alignment वगेरा, margin वगेरा यह साथ CSS 2i जिसने introduce करा different different devices के लिए CSS को कैसे use करा जाता है जिसकी बात मैं भी कर रहा था responsive कैसे बनाते हैं हाला कि उस time पे responsive इतना popular नहीं हुआ क्योंकि इतने devices नहीं थे जिससे लोग net access करते थे 90's के रहा में लोग generally net access करते थे with the help of computers लेकिन जैसे जैसे दूसरे devices popular हुए CSS का responsive behavior बहुत popular हो गया और 2005 आते आते CSS ने और कुछ नई features आड़ करे जिसमें सबसे prominent feature इन्होंने आड़ करा animations का और एक और prominent feature आड़ करा semi transparent colors का या transparency का मतलब आप notice करते होंगे CSS के अलावा HTML में आप सिरफ normal color set करते हैं CSS हमें power देती है कि हम colors को transparent कर सकते हैं CSS हमें power देती है कि हम अपने colors के उपर कई तरह के effects ला सकते हैं अलावा कुछ और features की बात करते हैं चलिए तो ये तो वही बात CSS क्या-क्या कर सकती है list बिनाने बैठूंगा तो बहुत लंबी list आई सीधे technical part पर आते हैं कि हम लोग अपने web page पे CSS को कैसे कर सकते हैं apply तो friends CSS बिलकुल HTML की तरह case in sensitive language है यानि CSS को फरक नहीं पड़ता आप CSS का code lower case में लिखें या upper case में लिखें बट हम लोग generally CSS का code लिखेंगे in lower case CSS में आप क्या-क्या लिखते हैं तो गौर करिएगा CSS में सिरफ तीन चीजें लिखी जाती हैं बस ये तीन चीजें मिल जाएं तो अपने आप में CSS का code complete हो जाता है क्या-क्या तीन चीजें होती है सबसे पहला होता है friends selector जब मैं selector कह रहा हूँ तो मेरा मतलब आपको CSS के तुरू browser को ये बताना पड़ेगा कि आप जो styling करना चाहते हैं वो अपने web page के कौन से element पे करना चाहते हैं CSS में बन जाते हैं selector हालकि CSS में कई variety of selectors है ये एक प्रकार का selector है जो आपने बोला कि HTML के tag CSS के अंदर selectors बनते हैं selector बताने के बाद आपको ये बताना पड़ता है कि आप उस selector की कौन सी property को handle करना चाहते है क्या करना चाहर है paragraph का color बदलना है paragraph का font बदलना है paragraph का background चेंज करना है alignment चेंज करना है क्या चेंज करना है आपको तो क्या चेंज करना है that is basically property और property को किस तरह का data देना है वो उस property के अपने आप में होती है value जैसे मैं आपको एक छोटा सा CSS code लिख कर देता हूँ इस webpage पे आप सबजने की कोशिश करिएगा ये code क्या कह रहा है browser से तो मैंने सबसे पहले कहा P P क्या बन गया friends P बन गया मेरा selector फिर अपन curly brace open करेंगे curly brace open करने के बाद अपन यहां लिखते है मान लीजे color और color के बाद colon करके मान लीजे मैंने कह दिया friends blue और blue लिखने के बाद ये brace मैंने close कर दिया थोड़ा सा इसको spelling clear कर दूँ मैंने आ लिख दिया मान लीजे blue अब अगर आपसे पूछू मैं ये क्या कह रहा है code ये क्या लिखा है मैंने तो पहली बात तो आप बोलो के sir ये आपने css का rule set लिखा है जो अपन css में coding करते है न उसको अपन लोग बोलते है rule sets लिखना rule set में ये p कौन है तो जैसा मैंने कहा ये p अपने आप में selector है जिसके थूँ हम ये बता रहे है browser के कि हमें सारा effect paragraph पे चाहिए ये जो हम code लिख रहे है paragraph के लिख रहे है ये जो आप color देख रहे है ये बता रहा है paragraph का क्या change करना है यानि कौन सी property change करनी है तो मुझे paragraph का font color change करना है और ये जो आप देख रहे है blue ये इस font color की corresponding value है अभी चिंता मत करिएगा हमें कैसे पता के font color change करने के लिए color बोलते है ये आप दीर दीरे सीखेंगे जैसे जैसे CSS में आप आगे बढ़ेंगे जैसे HTML में tax के साथ attributes होते है ऐसे CSS के अंदर selectors के साथ properties होती है HTML में आप attributes को equal to करके value देते है CSS में हम properties को value देते है colon की मदद से colon के left hand side पे property है और colon के right hand side पे value आती है ठीक है without wasting any further time मैं आपको सीधे इसका दिखाता हूँ practical demonstration friends ये मेरे पास एक चोटा सा CSS code है ये वाले code की मैं बात कर रहा हूँ जो मैंने अपने HTML page के अंदर लिखावा है अच्छा कहा लिखावा है तो मैं बता दू CSS आप तीन तरह से अपने page में add करते हैं अभी जिसका demonstration आप देख रहे हैं इसको हम लोग बोलते हैं internal CSS बाकी दोनों के बारे में भी इसी वीडियो में हम बात करने वाले हैं बट as of now ध्यान रखिए जब आप style tag के अंदर direct CSS की coding डालते हैं अपन कहते हैं आप use कर रहे हैं CSS को as internal CSS अच्छा विस internal CSS में हम browser से क्या करने को कह रहे हैं तो मैं browser से ये बोल रहा हूँ कि मेरे web page पे जितने भी p-tags है p-tags क्या होते हैं paragraphs तो मैं बोल रहा हूँ मुझे ये styling all the paragraphs पे लगानी है क्या लगानी है मुझे दो styling लगानी है हर paragraph का font color मेरे को red चाहिए और हर paragraph का जो alignment है text का वो मेरे को center चाहिए I hope आप HTML के basics से याद कर पा रहे होंगे कि paragraph का default alignment left होता है paragraph का default font color black होता है हमारा code paragraph के इस font color को red कर रहा है और paragraph का ये alignment कर रहा है center यह यह बात भी जानना जरूरी है कि by default browser भी अपनी कुछ CSS apply करता है जैसे अगर मैं इस web page को demonstrate करूँ तो आप मुझे बताइए क्या इस P पे ये CSS लगेगी तो जवाब होगा हाँ लगेगी क्योंकि ये paragraph tag है और ये CSS P के लिए ही बनी है क्या ये दूसरे वाले P पे भी ये CSS लगेगी बिलकुल लगेगी लेकिन notice करिएगा ये जो text आपको दिख रहा है न this is out of the para इसके उपर ये वाली CSS नहीं लगेगी तो फिर इसके उपर कौन सी CSS लगेगी गौर कीजेगा इसके उपर लगेगी default CSS default CSS वो CSS है जो browser अपने साथ लाता है जैसे इस paragraph का font color black हो ये अपने नहीं बताया इस text का फॉरी font color black हो अपने नहीं बताया ये browser को मालूम है इसका alignment left हो मैंने नहीं कहा ये browser को मालूम है तो इस CSS को हम लोग बोलते है default CSS या browser CSS या हम बोलते है user agent style sheet तीन नामें इसके default CSS, browser CSS या user agent style sheet और ये जो आप देख रहे हैं ये CSS किस ने लगाई ये हम लोग ने लगाई as a developer इसको हम लोग बोलते हैं जैसा मैंने बताया internal CSS तो internal CSS अपन लगा रहे हैं जो हम नहीं लगा रहे हैं जो उपर वाले दोनों paragraph हैं उनका color red आएगा उनका alignment center आएगा ये वाला जो non paragraph का text है मतलब के paragraph के बाहर इसका font color black आएगा और alignment आएगा left चेक करिए let's run the page ये हमारे code का output ये वाला part आप देखें अगर तो ये CSS style है ये वाला part अगर आप देखें ये without CSS है और ri towards left of the page I hope आप समझ पा रहे होंगे किस तरीके से CSS आपके web page पे अपना असर अपना effect दिखा सकती है that is the power of CSS clear? अब notice करिए अगर मान लीजे मैंने याँ पर red color की जगे बोल दिया मुझे blue color चाहिए what will happen जैसे अब मैं page चेक करूँगा दोनों paragraph का color change ओकर हो गया होगा blue that is how CSS can affect your web page ठीक है तो ये तो ही friends बात CSS को apply कैसे करते हैं इसके बारे में अब बात होगी हमारी CSS को apply करने के लिए हमारे पास तरीके कितने होते हैं in how many ways can I apply CSS on my web page तो याद रखेगा अपने web page पे आप CSS तीन तरह से apply कर सकते हैं पहला तरीका मैंने आपको बताया CSS apply करने का होता है internal CSS right internal CSS में हम क्या करते हैं ये जो आप देख रहे हैं ना friends ये internal CSS है जिसमें आप style tag लगाते हैं कहां पर head के अंदर और वहीं पे अपना CSS का code लिख देते हैं मैं आपको एक और example से internal CSS का demo देता हूँ now let's look at example number 2 ये हमारा second page है this one इसमें भी आप notice करिये internal CSS लगी है इसमें मैंने क्या बोला है browser से मैंने browser से बोला है पूरे web page body मतलब complete page पूरे web page का जो background color है वो मेरे को bisk चाहिए तो normally आप देखते होंगे web page का background color white होता है मैंने उसको white की जगे अब convert कर दिया है into bisk किसका color? पूरे body tag का color body मतलब entire background of my webpage will be converted to bisk अब अगर हम इस page को run करेंगे तो क्या होगा? क्या हमारे h1 के font color पे यसर पड़ेगा? नहीं पड़ेगा h1 का font अभी भी हमें black मिलेगा font size h1 की अभी भी हमें 32 pixel मिलेगी इसी तरह से paragraph का font अभी भी हमको black मिलेगा paragraph की font size 16 pixel मिलेगी ये सब कौन कर रहा है? ये सब browser की default CSS कर रही है लेकिन पूरे web page का background color क्या मिलेगा? पूरे web page का background color अपनको देखने को मिलेगा बिस्क तो अगर मैं इस web page को execute करूँ like this चेक करिए पूरे web page का background color आपको बिस्क मिल रहा होगा लेकिन h1 और para का font color अभी भी black है जो default CSS के कारण है और alignment इनका left है और इनका font style या size है वो भी browser ने अपनी तरफ से set करा हुआ राइट? इस इस काल्ड internal CSS चिक है? आप CSS का दूसा style क्या होता है? जो दूसा style होता है friend CSS का उसका नाम होता है आप CSS को externally use कर सकते हैं external CSS बोलते हैं उसको external CSS में हम क्या करते हैं? let me give you a glimpse external CSS में हम लोग कुछ ऐसा करते है थोड़ा सा मैं आपको डाइगराम के थू समझाऊंगा तो चेक कीजेगा external CSS का मतलब होता है let's say हमारे पास ये एक HTML पेज है फिक है? suppose कीजे पेज का नाम है index.html जिसमें हमारी HTML कोडिंग है हम क्या करते हैं? मैं अपना CSS कोड इस फाइल का हम कोई भी नाम दे सकते हैं but extension इसका होना चाहिए .css तो imagine करिए मैंने इस फाइल का नाम दिया my styles extension दिया .css यहां रखेंगे क्या? यहां रखेंगे हम अपना CSS कोड वो भी धियान रखेगा without style tag CSS कोड आएगा लेकिन style tag के बिना आएगा तो अगर मैं आपको छोटा सा एक डेमो दूँ यह जैसे मेरा CSS कोड हो गया मैं my style.css में जाकर कह रहा हूँ p p के साथ मैं कह रहा हूँ color colon followed by blue यह मैंने अपना CSS कोड लिख दिया अब यह जो my styles.css है मुझे इसको link up करना पड़ेगा इस HTML पेज के साथ और I hope आपको याद होगा HTML में हमारे पास एक tag होता है जिस tag का नाम होता है link tag जो head tag का child tag होता है इस link tag की मदद से हम लोग इस index.html पेज को connect कर देंगे my styles.css से कैसे करते हैं तो link tag के दो minimum attribute code करते हैं जिसमें से एक attribute होता है rel तो rel में friends हम लोग value किया देंगे rel में हम लोग बोलेंगे style sheet क्यों क्योंकि यह nature of the document है कैसे document है तो यह style sheet document है और उसके बाद हम लोग को एक attribute और code करना होता है which is href जिसमें हमको इसका mention करना पड़ेगा path तो इस file का यहाँ पर हम path mention करेंगे link tag को हम लोग close करेंगे और अब जब आप इस index.html को browser में open करेंगे browser automatically link tag के कारण इस CSS code को load करेगा और इस web page के हर पैरा पे font color apply कर देगा blue कौन सा तरीका कहलाया this is called as external CSS फाइदा क्या होगा external CSS का बहुत अराम से आप पूरी website को एक single CSS file से manage कर लेंगे ये तो एक page हुआ ना अब imagine करिए मेरे पास एक और page है right माली जे मेरे इस page का नाम है contact.html मैं चाहता हूँ इसके भी हर paragraph का color मेरे को blue ही चाहिए nothing needs to be done ये CSS coding मेरे पास already है मुझे सिर्फ यहाँ भी mention करना होगा link tag और मैं इसको भी इस file से कर सकता हूँ connect और अगर आपको लग रहा है नहीं sir मेरे को इसके लिए different CSS रही है वो भी आप कर सकते हैं एक और CSS file मना सकते हैं उसको contact.html से connect कर दें generally जो recommended practice है friends वो यही है कि आप internal की जगे कोशिश करें कि आप use करें external CSS क्योंकि अगर आपकी website multi-page website है तो सब के लिए जो common theme है वो आप set कर सकते है inside this mystyles.css जो different different चीज़े हैं वो इनकी अलग-अलग CSS में भी आप code कर पाएंगे तो हम पढ़ेंगे सारे बट मैं आपको बता दू project level पे जो most recommended approach है वो होती है external CSS क्योंकि यह mix up नहीं करती है HTML और CSS को दोनों बिल्कुल separate separate रहते हैं HTML का developer पूरा focus HTML page पे कर सकता है और CSS वाला developer externally CSS से HTML page को कर सकता है control चलिए इसका भी दिखाता हूं मैं आपको एक live demo, एक actual code so coming back to our development environment यह मेरे पास external CSS का example है ध्यान दीजेगा कहा मेरी external CSS coded है तो notice करिए मेरे पास एक folder है CSS files I hope forward slash देखकर आपको याद आ रहा होगा यह folder application root पे है उसके अंदर एक file है जिसका नामे mystyles.css तो मैं सबसे पहले आपको mystyles.css का content दिखा गूँ इसके अंदर मैंने as usual दो properties code करी हुई है एक alignment और एक color of the text और code किसके लिए करावा है code करावा है मैंने paragraph के लिए अब browser को कैसे बोला जाए कि मुझे ये वाला mystyles.css अपने इस HTML page पे चाहिए तो ये बोलने के लिए मैंने use करा है link tag rel के अंदर दिया है मैंने style sheet type friends optional है आज CSS नुमेरो उनो language है बलके मेरा मतलब है सिर्फ एक language कहना चाहिए तो भी गलत नहीं होगा जिससे आप styling कर पाते है तो कोई जरूवत ही नहीं है कि हम यहाँ type लेक है we can drop it और हम ब्राउजर को बस दो चीजें बता रहे कि हमें style sheet चाहिए कौन सी style sheet चाहिए mystyles.css चाहिए अब इस web page पे जो दोनों paragraphs है आप देखेंगे इसके उपर इस mystyles.css का आ जाएगा effect अब अगर मैं इस page को run करता हूँ यह particular page अब external css के थूँ styled है clear अब क्या होगा अब अगर मैं इस external css में आकर कोई भी extra style add करता हूँ say for example मुझे paragraph का font style italic चाहिए अभी क्या था अभी font style हमारा normal आ रहा है तो मैं यह code कर दूँँगा italic semicolon save करिए semicolon लगाना बहुत ज़रूरी है css में just like cc plus plus और java हर property के बाद आपको last make semicolon देना चाहिए हाला कि आप अगर नहीं भी देंगे तो जब आप इस page को save करेंगे तो जो आपने extension add कर आवा है prettier वो यह semicolon automatically लगा देगा ठीक है last but not the least जो तीसरा style css code करने का आता है friends वो कहलाता है अपने आप में inline css inline css का क्या मतलब है inline css का मतलब है notice करिएगा जितने भी आपके पास html elements होते हैं जितने भी html elements होते हैं चाहे वो paragraph हो चाहे वो h1 हो चाहे वो table हो जितने भी element होते हैं चाहे block हो चाहे inline हो चाहे singleton tag हो चाहे container tag हो जितने भी होते हैं सब के पास friends एक global attribute होता है जिसका नाम होता है style global जब मैं कहा रहा हूं मतलब यह सब के लिए है even यह आपके HTML tag के पास भी होता है right तो सब के पास एक global attribute होता है जिसका नाम होता है style, आप इस style attribute के अंदर अगर कुछ code लिख देते हैं, css का, तो ये तरीका css लिखने का अपने आप में कहलाता है inline css, जैसे आप एक example में notice करिए, मैंने अपने first paragraph पे कोई styling नहीं करिए, यानि ये वाला paragraph default css को use करेगा जो browser लेका, लेकिन ये वाला friends जो आप paragraph देख रहे हैं, इसके style में मैंने set करा हुआ है text align center, color crimson, ये जो आप देख रहे हैं, the way of writing this css is basically called as inline css, मतलब आप समझ गये होंगे, अगर आपके पास 10 पेरा हैं, किसी एक पेरा पे आपको styling लगानी हैं, आप use कर सकते हो inline css को, हालकि कि मैं बता दू, inline css, least recommended css है, car and simple है, ये webpage को पढ़ने में थोड़ा complicated कर देती है, अपन लोगों के लिए, as a developer अगर कोई इस page को पढ़ेगा, तो थोड़ी मुश्किल जाएगी उसको ये पहचानने में, कि ये content है, और ये हमने styling लगा रखी है, इसले professionally it's always recommended, कि आप css को externally use करें, और अगर आपको लग रहा है, फिर सब पहचाने के कैसे, कि हमें इस particular पैरा पर ही लगाना है, तो हमारे पास css में मैंने कहा, बहुत तरह के selectors होते हैं, उन में से एक selector होता है, जो हम आने वाले lecture में पढ़ेंगे, called as id selector, उससे हम एक individual पैरा को identify करके, styling बस उस पे apply करवा सकते हैं, बट inline css सीखने के लिए, अपने इस example को discuss कर रहा है, तो ये वाला पैरा, जैसा मैंने कहा, default style में आएगा, और ये वाला पैरा, inline css के कारण, center aligned आएगा, और इसका color, इसका color आएगा, crimson, तो अगर मैं इस webpage को execute करूँ, चेक करिए, तो notice करिए, ये वाला जो paragraph है, first वाला, जिसमें आपको क्या text दिख रहा है, जिसमें दिख रहा है, hello world, इसका hello world, अपने normal style में आ रहा है, default css यूज करके आ रहा है, ये वाला जो paragraph आप देख रहा है, इस पे crimson लगावा है, और alignment भी इसका हो रहा है, center, this is called inline css right, अब एक छोटी सी बात और cover up कर लेते हैं, ताकि हमारा ये part complete हो, और वो ये है, कि css में क्या हम comments अप्लाइ कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं, hundred percent, जैसे कि आप इस example one को observe कीजे, example one में मैं paragraph के उपर क्या क्या कर रहा हूं, मैं paragraph पे color भी लगा रहा हूं, alignment भी set कर रहा हू suppose करिए, मुझे alignment नहीं, सिर्फ color set करना है, what I want is, इन दोनों का color मेरे को चाहिए blue, alignment मुझे नहीं चाहिए, तो मैं क्या कर सकता हूँ, इस पूरे को मैं select करूँ, select करने के बाद keyboard से press कर दीजे आप control forward slash, automatically आपका ID, कोई भी आप use कर रहे हो, या develop environment, इस part को कर देगा comment आओ, syntact अगर कोई पूचेगा CSS में comments कैसे लगाते हैं, तो बिलकुल वैसे लगाते हैं, जैसे आपको इक दिख रहा है, forward slash star, इसके बाद आपकी CSS property, जिसको आपको comment out करना है, और उसके बाद star forward slash, ये लिखकर आप अपने CSS part को कर सकते हैं, comment out, automatically आपकी CSS coding हो जाएगी commented, right, अगर कर दिया, page run करा, सिर्फ मेरे को color का effect दिखेगा, alignment वापस चला जाएगा left पे, coming back to the code, वापस आकर अगर मैं इस part को uncomment कर देता हूँ, वापस मेरे पास alignment आ जाएगा center, और color तो रहेगा ही रहेगा, this is how we can set or comment और uncomment apart on CSS, मिलते हैं अगले वीडियो में, बात होगी, एक बहु को multiple जगे पे code कर देते हैं, then what the browser will do, इसके लिए हम समझेंगे a very important word which is called as cascading, उससे इस सवाल का जवाब में आपको दूंगा है, मिलते हैं अगले वीडियो में, stay tuned, thank you so much for all the loving support. झाल को झाल कि ठाल को झाल को